नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UPSSSC ANM 9212 भर्ती में 31 अक्टूबर को नियुक्ति पत्र वितरण समारोह की आप सभी को जानकारी दी गई थी दीपावली से पहले पहले। और हमने आप सभी को उस समय ये भी बताया था कि जो फ्रेश की जितने भी सिलेक्टेड एएनएम बहनें हैं सबको ज्वाइनिंग उसी दिन नहीं मिल पाएगी, बल्कि उस दिन कुछ बहनों को ही बुलाया जाएगा जिनको लखनऊ में आना होगा, जिनको नियुक्ति पत्र वितरण माननीय मुख्यमंत्री जी के कर कमलों से संपन्न होगा और उसी के बाद से बाकी के सिलेक्टेड एएनएम बहनों को joining letter वितरित किए जाएंगे। उसकी प्रोसेस की कुछ एक्सपेक्टेड जानकारी भी हमने आप सभी को दी थी कि पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन नियुक्ति पत्र वितरण समा वितरण किए जाने के चांस ज़्यादा हैं। डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस के लिए भी हमने आप सभी को बताया था कि इसमें जिला प्रेफरेंस लेना चाहिए, लेकिन चीज़ें कंफर्म नहीं हो पा रही हैं। और अगर जिला प्रेफरेंस नहीं लेते हैं तो ऐसी बहुत सारी बहनें हैं, विशेष करके जो संविदा एएनएम बहनें हैं, जो कहीं पर सात साल, आठ साल, पाँच साल, छः साल से कार्यरत हैं, या उनके हस्बैंड कहीं और पर जॉब करते हैं, या फिर ऐसे अन्य कारण भी हो सकते हैं जिसकी वजह से वे बहनें चाहती हैं कि हमें, हम जो ज़िला चाहते हैं वो ज़िला मिले, ना कि जो ज़िला हमने अस्थायी निवास में पते के रूप में हमने दिया हुआ है हमें वह ज़िला ना मिले। और अभी तक तो चांस यही है कि जो आपका अस्थायी निवास का जो ज़िला है, ज़्यादा चांस है कि आपको वही ज़िला मिल सकता है या फिर उसके पास का नज़दीक का ज़िला। और अगर प्रेफरेंस लिया जाता है, क्योंकि ये चीज़ें पूरी तरह से अभी कंफर्म नहीं हो सकी है, जैसे ही कंफर्म हो जाएगा हम आपको बता देंगे, लेकिन चांस ज़्यादा है कि आपको आपका मनपसंद ज़िला ही मिलेंगे। इकतीस अक्टूबर को नियुक्ति पत्र वितरण अगर समारोह होना है तो उसकी ऑफिशियल नोटिस आ जानी चाहिए थी। बिल्कुल आप सभी के जो प्रश्न है बिल्कुल सही है और हम भी लगातार वेट कर रहे हैं कि नोटिस आ जाना चाहिए था अब तक। और हमने रिक्वेस्ट किया था, ऐसे तो हमें कुछ लोग बता रहे थे कि मतलब डायरेक्टली जिनको सूचना गई है उन बहनों के द्वारा हमें किसी के द्वारा जानकारी नहीं मिली है, लेकिन कुछ लोग बता रहे थे कि कुछ लोगों को सूचना गई है। तो हमारा विनम्र अनुरोध है, निवेदन है कि अगर किसी भी बहन को अगर कोई भी सूचना गई हो इकतीस अक्टूबर की नियुक्ति पत्र वितरण से संबंधित, तो आप हमें कमेंट करके या फिर आप हमें व्हाट्सअप नंबर पर ज़रूर मैसेज करके बताएं कि आपको सूचना प्राप्त हुई है, क्योंकि ऑफिशियल नोटिस ना आ पाने की वजह से सब लोग परेशान हैं। और आप देखेंगे इसी बीच तमाम तरह के ऐसे भी लोग होते हैं जो शुरू से ही भ्रामक खबर देने का कार्य करते हैं। कभी जो है कोर्ट मैटर की वजह से भर्ती पर स्टे लगवा देते हैं, तो कभी जो है दो दो मेरिट बनवा देते हैं, कभी कुछ इस तरह के तमाम तरह की जो भ्रामक चीज़ें होती हैं अलग अलग सब लोग अपने प्लेटफॉर्म पर बताते रहते हैं। बाकी आप लोग बता रहे हैं कमेंट करके इस प्रकार की चीज़ें बताई जा रही हैं। और उसमें जो कुछ भी आपको बताया गया था इकतीस अगस्त इकतीस अक्टूबर को नियुक्ति पत्र वितरण को लेकर के, और छः अगस्त को आप सभी का रिजल्ट आया था। लगभग यहाँ पर देखेंगे तो तीन महीना लगभग भर्ती को हो जाएंगे। इकतीस अक्टूबर के बाद छः नवंबर तक, पाँच नवंबर तक तीन महीना भर्ती को हो जाएंगे। काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर समय लगाया गया है, चाहे आयोग से फाइलें कार्मिक विभाग को भेजने के लिए, जिसकी जानकारी आप सभी को बहुत पहले दी गई थी। परिवार कल्याण विभाग वहाँ पर नहीं बोलना चाहिए था, ये हमसे वहाँ पर गलती हुई थी, मिस्टेक हुई थी, बट आपकी फ़ाइल उस समय गई थी। और उसके बाद फिर वहाँ से प्रोसेस होने के बाद फिर जो है फाइलें पुनः जो है परिवार कल्याण विभाग को भेजी जाती हैं और फाइलें आपकी अभी भी भेजी जा रही हैं। एक चीज़ आप लोग बिल्कुल यहाँ पर क्लियर हो हो लीजिए कि फाइलें आपकी जो है अभी भी जो रिजल्ट की फाइलें अभी भी आपके परिवार कल्याण विभाग को भेजी जा रही हैं, उसमें सारी फाइलें एक साथ नहीं भेजी गई हैं। और एक बार में आप ऐसे समझ लीजिए कि 600, 700, 800 या हज़ार तक उसके ऊपर फाइलें नहीं भेजी जा रही हैं, इससे कम ही फाइलें भेजी जा रही हैं। इसी वजह से यहाँ पर समय लग रहा है। और बीच में दीपावली की छुट्टियों की वजह से भी कुछ दिन काम नहीं हो सका है और आपकी भर्ती के अलावा भी और कई भर्तियों पर आयोग में काम लगातार चल रहा है। तो बाकी लोग क्या बताते हैं उनको बताने दीजिए, आप लोग थोड़ा सा अवॉइड किया करिए, इग्नोर किया करिए। आप सुनेंगे तो आप वहाँ पे कंफ्यूज होंगे। और जो भी सही जानकारी हमारे स्तर से, अपने स्तर से होती है, हमारे लिए ये पूरी कोशिश होती है कि जैसे हम आपको कोई कोई भी जानकारी हम आपके लिए बता रहे हैं तो हमारी भी उम्मीदें होती हैं कि वो जानकारी शत प्रतिशत सही होना चाहिए। और जो चीज़ें बिल्कुल शत प्रतिशत कन्फर्म नहीं होता है कि ये चीज़ें होना ही होना है, उसको लेकर के हम आपको एक्सपेक्टेड भी जानकारी देने का प्रयास करते हैं। तो थोड़ा सा आप सभी धैर्य बनाए रखें और जिनका भी कोर्ट मैटर है वे लोग यही चाहेंगे कि joining letter न मिले, किसी भी हाल में joining letter वितरण नहीं होना चाहिए। और अभी जो ई डब्ल्यू एस वाला मैटर है उसमें ई डब्ल्यू एस वैलिड उनका था, मतलब वैलिड समय में जिस समय में बनना चाहिए था, केवल वहाँ पर फॉर्मेट की गलती मानी गई थी। फॉर्मेट का मतलब हो गया कि उसमें वैलिडिटी ईयर या वित्तीय वर्ष में कोई वहाँ पे लिपि की त्रुटि थी, जिसमें उन याचियों, उन बहनों की गलती न स्वीकार करते हुए जो सक्षम प्राधिकारी जिनके द्वारा जारी किया गया है, अंतिम अनुमोदन उन्हीं के द्वारा होता है, उसके पहले जो लिपिकी या जो लिपिक होते हैं उनके द्वारा भरे जाते हैं, लिपि की जो त्रुटि मानी जाती है उसमें, तो वहाँ पर उनको जो है पार्टली अलाउड कर दिया गया उनकी याचिका को, यानी उनकी ज्वाइनिंग पर जो है आगे प्रोसेस बढ़ना तय लगभग है। उसकी वजह से भी आप देखेंगे तमाम तरह की न्यूज़ आप लोग बताने लगे हैं कि 31 अक्टूबर को joining letter नहीं मिलेगा, इस प्रकार की चीज़ें बताई जा रही हैं। तो आप उन लोगों को बताने दीजिए। हाँ, अगर ये बात अलग है कि अगर शासन का निर्देश होता है या विभाग से अगर ये या फिर आयोग से अगर इस प्रकार के अगर ये आगे प्रोसेस होती है कि नहीं अभी हम लोग कुछ यहाँ पर दिन या कुछ दिन रुक करके या फिर इकतीस अक्टूबर को नियुक्ति पत्र वितरण नहीं कर सकते हैं, अगर ऐसा कुछ होगा तो फिर ये चीज़ें आप सभी को बता दी जाएंगी। लेकिन जब तक ऐसी कोई जानकारी आप सभी को नहीं दी जा दी जा रही हमारे द्वारा, तब तक आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइए। और 31 अक्टूबर को ही नियुक्ति पत्र वितरण समारोह किए जाएंगे, चाहे 20 बहनों को हो, चाहे 30 बहनें को हो, बहनों को हो, चाहे 10 बहनों को बुला करके दिया जाए joining letter. लेकिन ये अभी जो है फिक्स कार्यक्रम है, नोटिस इसकी कभी भी आ सकती है, नोटिस इसका आ जाना चाहिए। और सबकी यहाँ पर, सबको यहाँ पर joining letter नहीं मिलेंगे, बाकी बहनों को नवंबर में joining letter मिल जाएंगे, नवंबर में, ठीक है, 10 15 20 नवंबर तक जितने दिन में वो कर ले पूरी प्रोसेस विभाग के ऊपर है, नवंबर में हो जाएगा joining letter वितरण सबको। और उसके बाद फिर आपकी जो है जिले स्तर पे पोस्टिंग चलती रहेगी।
district allotment वाला आप सभी को बता दिया जाएगा बहुत जल्द कन्फर्म चीज़ें। और प्रोविजनल की डीबी को लेकर के बहुत ज़्यादा आप लोग परेशान हो रहे हैं और परेशान होने वाली बात भी है, क्योंकि अगर यहाँ पर आपके प्रोसेस में देरी हुई तो फिर आगे कितना देरी होगा किसी को नहीं पता है। और हमने देखिए उस दिन भी आप सभी से कहा था, बहुत पहले भी, जब फ्रेश सेलेक्टेड एएनएम बहनों की फाइलें कार्मिक विभाग को भेजी गई थी, ना कि परिवार कल्याण विभाग को। वहाँ पर बताने में थोड़ी सी त्रुटि हुई थी हमसे, लेकिन विभाग को भेजी गई थी, इतना सत्य था जब हमने बताया था पहली बार। कोई भी चीज़ें हमने आपको कभी गलत नहीं बताई है, बताने में कोई भूल हुई हो वो बात अलग है, लेकिन जो भी चीज़ें हमने आपको बताई थी वहाँ पर वो चीज़ें थी उस प्रकार से। तो उस समय भी प्रोविजनल की जो फाइल थी वो नहीं भेजी गई थी और अभी भी प्रोविजनल की जो एक भी फाइल है वो आपके विभाग को नहीं भेजी जा रही है। इसका कारण यह है, विभाग से यह स्पष्ट रूप से बोला गया है आयोग से कि आप सबका जो है क्लियर करके ही आप भेजिए, ताकि फिर हमें केवल आगे ज्वाइनिंग ही करनी रहे या फिर किसी के डॉक्यूमेंट सबमिट कराने होंगे तो वो भी क्लियर करके भेजेंगे, ताकि केवल उतना ही कार्य शेष बचे। यानी विभाग के अपने स्तर से कोई भी कार्य उसमें नहीं कराया जाएगा आपके प्रोविजनल में डीबी संबंधित। और हमने आप सभी से इतना और बताया था कि इस महीने अक्टूबर में प्रोविजनल के लिए कोई भी नोटिस आने की संभावना बहुत कम है आयोग से। इसके लिए निरंतर आप सभी को प्रयास करना होगा, कोशिश करना होगा। मुख्यमंत्री जी से निर्देश अगर हो जाते इसमें, स्वास्थ्य मंत्री जी से भी मिलकर के हम अपनी बात रख सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। आयोग के अधिकारियों से, सचिव सर से भी मिलकर के हम लोग अपनी पीड़ा कह सकते हैं कि सर हम लोगों का भी आप क्लियर करा दीजिए। सोलह सौ बाईस बहनें यहाँ पर हैं, जब आप पूरा कार्य कर ले रहे हैं तो सोलह सौ बाईस फिर आप क्यों यहाँ पर छोड़ रहे हैं। इनके भी आप जो भी डीबी का मैटर है उसको आप जितनी जल्दी हो अगर आप चाहेंगे तो विद इन वन वीक करा सकते हैं क्लियर। तो इसमें कोशिश करनी होगी। बाकी अभी की जो उम्मीद है कि नवंबर में आप सभी का डीबी शत प्रतिशत कराया जाना है। नवंबर में जब से भी आयोग नोटिस जारी कर दे, कोई कंफर्म आपको चीज़ें अभी से नहीं बताई जा पा रही हैं, बट अभी इस महीने कोई भी नोटिस आपके डीबी को लेकर के आने की संभावना बहुत कम है। थोड़ा सा आप भी अपने स्तर से कोशिश करिए और आगे की जो भी सही, जो कोई भी कंफर्म या कोई भी ऑथेंटिक जानकारी आपके प्रोविजनल की डीबी को लेकर के प्राप्त होगी आयोग से, आप सभी को बता दिया जाएगा। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक शेयर कर दिया करें। धन्यवाद।